Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए 30 गुना Return 9 साल में। जब 9 साल में इसने 30 गुना Return आपको दिया पिछले 2009 से लेकर 2018 तक, तब तो ये पूरी मीडिया की कवरिंग में हाईलाइट, बिल्कुल लाइमलाइट में कहूँगा मैं ये शेयर था। लेकिन 2018 के बाद जब से इसमें गिरावट आई है, लोग इसको भूल गए हैं और एक इग्नोरेंस वाले एरिया में जा चुका है, जहां पे लोग इसको इग्नोर करने लग गए हैं। लेकिन शेयर एफएमसीजी का जबरदस्त क्वालिटी का शेयर है। अब इसने फिर से अपनी चाल बदली है। अब जब तक ये फिर से लाइमलाइट में लोगों के आएगा तब तक ये बहुत ऊपर भाग चुका होगा। बट अभी से जो हालात दिख रहे हैं technical analysis के थ्रू, वो हालात काफी खतरनाक इसके अंदर दिख रहे हैं। खतरनाक मींस काफी पॉजिटिव इसमें देखने को मिल रहे हैं। लेकिन अगर आप पॉजिटिविटी की एक्सपेक्टेशन रखते हो तो मेरा ये मानना है आपको रिस्क फिर भी मैनेज करना है, क्योंकि मार्केट में कुछ भी हो सकता है। अगर इस बात को आपने इस प्रिंसिपल को ध्यान रख लिया तो हमेशा आप Stock Market में बड़े लॉस को अवॉइड करोगे, दूर भेजोगे बड़े लॉस को, ओनली बड़े प्रॉफिट को अपनी जेब में डालोगे। चलिए बात करते हैं स्टॉक के बारे में डिटेल में, टेक्निकल फंडामेंटल सारे एस्पेक्ट से देखते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis के लिए आप membership ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। तो जरा देखिए प्रोडक्ट्स देखिए, Good Knight, Godrej Expert, Darling, Inecto, Air, Hit, और ये देखिए अब आप इजी, ये क्या है? ये बहुत ही मैं कहूँगा नामी प्रोडक्ट्स हैं। ये देखिए सिंथॉल और गोदरेज नंबर वन, ये बहुत सारे प्रोडक्ट्स इस कंपनी के हैं। अब आप देखिए भाई, बहुत ही अच्छी बात है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपने को देखने को मिल रहे हो। कहोगे यार कंपनी कौन सी है, थोड़ा सा इसके बारे में बता दिए। नाम तो आप समझ गए होंगे, ये कंपनी कोई और नहीं Godrej Consumer Products है। और ये इंडिया ही नहीं, पूरा मैं कहूँगा बहुत Africa, Latin America, across Asia बहुत सारे कंज्यूमर्स इसके हैं। बहुत बढ़िया भाई प्रोडक्ट कंपनी। तो अब जरा अभी मैं आपको डिटेल दिखाऊंगा तो आप और समझोगे इसको। Godrej Consumer Products लिमिटेड ने तबाही मचा रखी थी और मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिए सत्तर हजार करोड़ का वापस हो चुका है। गिरावट इसमें जरूर आई, लेकिन गिरावट के टाइम के बाद जो पॉजिटिविटी होती है ना वो इंपॉर्टेंट है। साढ़े तीन हजार करोड़ के आसपास का डेट है, Return on capital employed अट्ठारह परसेंट, Return on equity बीस परसेंट, पी रेशियो एक टाइम पे ये इतने हाई पी पे ट्रेड करता था, अब देखिए पी रीजनेबल हो चुका है, एक एफएमसीजी का होते हुए भी 44 के पी के आसपास ट्रेड कर रहा, तो अब जाके रीजनेबल। अभी कुछ टाइम पहले जब और मार्केट प्राइस इसका नीचे था तो और भी कम आपको पी लग रहा होगा, बट यहाँ पे वो होता है ना कि एक बार थोड़ा पॉजिटिविटी तो दिखे। गिरावट में शेयर खरीदने में काफी रिस्क होता है, बहुत रिस्क होता है, लेकिन एक बार पॉजिटिव आए शेयर तब शेयर खरीदते हो तो फिर आपको लगता है हाँ वो सेफ ऑप्शन होता है, भले ही थोड़ा Return आपको कम मिलेगा लेकिन आपका एक बहुत बड़ा रिस्क जो है वो साइड हो जाता है, वो अवॉइड हो जाता है, और वो हमेशा आपको करना चाहिए। अभी चलेंगे इसके टेक्निकल डिटेल में भी जानने की कोशिश करेंगे। पहले देखिए इसका रेवेन्यू का ग्रोथ आप देखिए, क्या रेवेन्यू ग्रोथ है, तेरह सौ करोड़ से बढ़ता बढ़ता, इसीलिए ये लाइमलाइट में था क्योंकि खूब रेवेन्यू ग्रोथ यहाँ पे आपको देखने को मिला। और उसके अलावा मैं बात करूं, देखिए प्रॉफिटेबिलिटी को आप देख सकते हो, क्या ग्रोथ थी प्रॉफिटेबिलिटी की, अमेजिंग मैं ग्रोथ में कहूंगा। अभी जरूर 2020 वाले ईयर में कम जरूर देखने को मिल रही है, प्राइस पर असर जरूर है इसका, लेकिन ओवरऑल देखिए अमेजिंग जंप। अब जब इतना ओवर वैल्यूड शेयर हो जाता है तो लोग उसमें प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। जब प्रॉफिट बुकिंग वहां पे होती है तो शेयर नीचे गिरता है, भाई प्रॉफिट बुकिंग भी होती है, लोग माल भी बेचते हैं क्योंकि रिजल्ट पे भी इसका झटका आपको देखने को मिला है। तो ये Godrej Consumer की हमने ओवरऑल बात करी। लेकिन अब मैं इस शेयर के मेन इंपॉर्टेंट एरिया यानी कि technical analysis पे आपको लेके जाऊंगा, वहां पे थोड़ा समझाने की कोशिश करेंगे डिटेल में। जरा देखिए ध्यान से। अब आप technical analysis पे हमारा मेजर फोकस होता है। क्यों होता है? क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर जो है वो उसके लिए ये बहुत ही घातक हथियार है। मैं कहूँगा एक ज़बरदस्त वेपन इसके लिए है, क्योंकि जो मैनेजमेंट की एक्टिविटीज एंड ऑल होती है बहुत सारी बिहाइंड द, मैं कहूँगा बिहाइंड द सीन होती हैं जो आप पता नहीं लगा सकते हो। तो इसीलिए कितना भी अच्छा शेयर क्यों ना हो, technical analysis आपको एक बहुत बढ़िया एज देता है इन चीज़ों को अवॉइड करने के लिए। अब मैं शेयर के मंथली चार्ट को देख पा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए जो रिटर्न इसने दिया था पिछले 2008-2009 में, देखिए 30-35 रुपए का शेयर था और जंप जंप देखिए ऑलमोस्ट नाइन नौ सौ अस्सी, नौ सौ सत्तर, नौ सौ अस्सी के लेवल पे 30 गुना रिटर्न पूरे इतने टाइम फ्रेम पे। कितने 2009 से लेके 2018 में जब मार्केट गिरी थी तब इसमें करेक्शन आया था। सोचिए कितना रिटर्न हो गया, बहुत ही जबरदस्त 30 गुना रिटर्न मैं कहूंगा 9 साल के अंदर इतने बड़े शेयर ने आपको दिया। अब इस पूरी जर्नी को अगर आप देखोगे तो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज देखने को मिली थी, लेकिन इसके बाद की जर्नी को जब आप देखोगे तो आप अगर नहीं निकले तो मैं कहूंगा आपने बहुत ही बड़ा अपने प्रॉफिट के हिस्से को मिस किया। पिछले 2018 से लेकर 2020 तक ये पूरे 2 साल हो गए ये अपने डाउन ट्रेंडिंग जोन में रहा। इस बड़ी कैंडल को आप देखिए और ऊपर से देखिए ये हाई का लेवल जो है पार हुआ, नीचे करेक्शन आया। इवन मंथली टाइम फ्रेम पे भी इसने आपको लोअर हाई बना के दिया था 2-3 महीने में, और ये लोअर लो टूटते ही फिर से लोअर लो टूटा, फिर लोअर हाई इसने बनाया। देखिए जरा सिचुएशन देखिए, फिर से इसका लोअर लो टूटा और मंथली में अब जाके मुझे थोड़ा सा पॉजिटिविटी दिख रही है। कैसे? अभी छोटे टाइम फ्रेम पे, अभी मैं अगर मंथली की बात करूंगा तो 750 का काफी इंपॉर्टेंट लेवल है इसके लिए, हाई के लिए। अब लेकिन छोटे टाइम फ्रेम में यानी कि वीकली में समझने की कोशिश करता हूँ, और इस मंथ में दो ये मैं कहूंगा एक बड़ी तेजी के बाद एक छोटी करेक्शन भी देखने को मिल रही है। अब वीकली पे समझते हैं इस स्टॉक को। वीकली काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, वीकली चार्ट काफ़ी रिलायबल। अब जरा ध्यान से देखिए इसको, और जो सिचुएशन मुझे देखने को मिल रही है मैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। अगर मैं कहूं यहाँ पे पुराने टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर चलें, पुराने डाटा को एनालाइज करें, समझने की कोशिश करें, तो आप देखिए जो इसने बम्पर रिटर्न दिए हैं, हमेशा ये स्टॉक क्या करता था, प्राइस जो 50 EMA के आसपास थोड़ा सा नीचे प्राइस स्लिप होता था, फिसलता था, फिर वापस आ जाता था। और अगर जिसने भी इस चीज़ को समझा कि वापस आते टाइम यहाँ पे पकड़ा, यानी कि बिल्कुल बॉटम पे नहीं, मैं कहूँगा यहाँ पे देखिए ऑलमोस्ट जैसे ये चार के लेवल तक गया और आपने इसको 480 490 के लेवल पे पकड़ा, तो अच्छी खासी अपॉर्चुनिटीज आपने ग्रैब करी टाइम टू टाइम। लेकिन अगर इस कैंडल को देखोगे यहाँ पे तो भाई लगातार यहाँ पे गिरावट हुई और वो भी पाँच छः हफ्ते यहाँ पे गिरावट चली। देखिए जरा, यहाँ पे तो दो हफ्ते की गिरावट थी, लेकिन उसके बाद कॉन्टिन्यूस गिरावट चली। तो जो लोग ऐसे में होते हैं ना, जब इनको सिचुएशन दिखती है भाई बहुत ही पेन आ चुका है और एकदम झटके से पेन आया है, तो जो अगली रैली आती है उसमें लोग निकलने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पे बहुत लोग निकले होंगे इस रैली पे, इस रैली पे बहुत लोग निकले होंगे और धीरे धीरे ये बेस बनता गया। बेस में भी आप देख सकते हो डिमांड कम होती गई, बियरिश क्रॉस बन गया और उसके बाद ये देखिए धीरे धीरे करके ये जो जिस तरीके से हम अप साइड में रेंज की बात करते हैं, ये डाउन साइड में देखिए रेंज कम होती गई। इसका मतलब अब तो निकलने की बारी है, जो नहीं निकला वो देखिए। और उसके बाद बाकी अगली रैली आई, इसमें लोग निकले होंगे। सिचुएशन देखिए, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी लो बना चुका था और जो लोग निकले और अभी 440 के लेवल तक ही आया। अब इंपॉर्टेंट मैं क्यों कह रहा हूँ शेयर को, क्योंकि मैं जिस तरीके से डाटा देख पा रहा हूँ कि यहाँ पे एक पॉजिटिव एटीट्यूड मुझे वीकली पे देखने को मिल रहा है। लेकिन इंपॉर्टेंट अभी मैं, मैं कहूँगा कि पहला एरिया जो है, क्योंकि मंथली पे 750 760 का ये एरिया स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का अभी भी काम कर सकता है। ये बड़े एरियाज होते हैं, इनको पार करने के लिए बहुत ही बढ़िया कंसोलिडेशन की जरूरत पड़ती है। इवन आप मार्च के लो के बाद इस शेयर को देखो ध्यान से, तो देखिए लो लो पॉइंट और उसके बाद देखिए हाई बना। हाई बनने के बाद मैंने आपको हमेशा कहा है कि ट्रेंड रिवर्सल आपको समझना है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। हायर लो बन गया, अब धीरे धीरे देखिए हायर हाई बना, हायर हाई के बाद फिर से आपको करेक्शन देखने को मिली। ये देखिए ये अगली करेक्शन, ये एंट्री का मौका, क्योंकि ये वीकली चार्ट है, फिर से तेजी और फिर से अभी करेक्शन आई है और ये बुलिश क्रॉस भी बनने को तैयार है, करेक्शन भी आई है, मतलब अपॉर्चुनिटी आपके दरवाजे खटखटा रही है। और अगर आरएसआई में देखूं तो ऑलरेडी ये स्टॉक ये देखिए इस लेवल पे जा चुका है और मुझे लगता है कि अगली करेक्शन अगर 60 को पार कर चुका है, अगली करेक्शन रिजॉल्व होती है तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये करेक्शन का रिजोल्यूशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर इससे पहले भी सिचुएशन जनवरी फरवरी के टाइम पे, मैं कहूँगा इस टाइम पे ऐसी बनी थी, दिसंबर जनवरी के टाइम पे बढ़िया पॉजिटिव सिचुएशन बनी थी, लेकिन उसके बाद एकदम इसमें पेन की सिचुएशन आई। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि अगर आप पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन रखते हो तो अपने स्टॉप लॉसेस को भी हमेशा तैयार रखें। अब डेली टाइम फ्रेम पे समझने की कोशिश करते हैं स्टॉक को, जरा ध्यान से देखिए इस डेली टाइम फ्रेम पे स्टॉक को। पहली रैली, भाई पहली रैली तो इतनी खतरनाक थी, मौका था ही नहीं एंट्री का, लेकिन अगली रैली में जो ये करेक्शन है ये रिजॉल्व कैसे हुआ, अब आप देखोगे तो छोटी छोटी तरीके से आपको इस पर्टिकुलर डाउन साइड में भी आपको मोमेंटम देखने को मिलेगा, अप डाउन अप डाउन का। लेकिन रिजोल्यूशन इस कैंडल के इस वॉल्यूम के बाद आप कहोगे हाँ भाई अब तो सिचुएशन अच्छी होने लग गई है, ये करेक्शन का रिजोल्यूशन है तो मौका आपको यहीं से मिलने लग गया था। पर ओवरऑल इस रैली को देखिए, इस रैली के बाद अगला जो मौका आया वो करेक्शन रिजोल्यूशन और भी इंपॉर्टेंट आपके लिए था। अब फिर से स्टॉक जो है 725 के लेवल पे जाने के बाद करेक्ट हुआ है, करेक्शन चल रहा है, अभी ये करेक्शन रिजॉल्व नहीं हुआ, करेक्शन इज मैं कहूँगा स्टिल इन प्रोग्रेस, तो इसका रिजोल्यूशन होना जरूरी है, जो कि मुझे 700 के बाद देखने को मिल रहा है, 705 710 के लेवल पे दिख रहा है कि हाँ ये रिजॉल्व होगा अब।
ध्यान दें, हमेशा जब भी आप करेक्शन रिजोल्यूशन को देखते हो तो मैं आपको एक बार हमेशा कहता हूं कि अपने स्टॉप लॉस आपके सबसे इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट टाइम देखिए, बहुत टाइम बाद ये 200 day moving average, simple moving average से ऊपर और उसके आसपास नियर सपोर्ट ले रहा है, तो आपका स्टॉप लॉस हो जाता है ये 660 670 की ये जो रेंज है, ये जॉइंट का लो। अगर ये करेक्शन रिजॉल्व होता है तो, अगर ये नीचे आता है तो फिर आपको दोबारा चीज़ें देखनी पड़ेगी। अगर रिजॉल्व होता है और इस लेवल को पार करता है तो ये आपका स्टॉप लॉस, और स्टॉप लॉस मैंडेटरी होते हैं, ये होने चाहिए क्योंकि आपको हमेशा बड़े लॉस से अवॉइड करेंगे। मान लीजिए कल को मार्केट में कुछ इस तरीके से सिचुएशन आती है, पेन आ जाता है एकदम, तो क्या करोगे? तो ये आपके लिए लेवल तैयार है ना, इससे ऊपर आपको पैसा कमाना ही नहीं है। इस तरीके से आपको सोच बनानी चाहिए। फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहे। Thank you, thank you for watching the video.